मेरा सवाल ये है कि आप लोग लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि जैसे डीयू की आपका ही प्रकरण अगर मैं उठाऊं कि संस्थानों पर एक हमला हुआ सिस्टमेटिकली, चाहे वो कोर्ट हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, अकादमिक जगत हो, स्कॉलर्स हो, जो भी विरोध की आवाज़ें हुई उनको कुचलने की कोशिश की गई। अब भाजपा को अकेले दम पर बहुमत नहीं है, हालांकि वो फिर सरकार बनाने के करीब हैं, अभी सरकार बनी नहीं है, लेकिन कम से कम अब लोगों ने कहना शुरू किया है कि मोदी थ्री नहीं है, ये एनडीए है। क्या आपको लगता है कि जो अब आप लोगों को ये लग रहा था कि संस्थानों पर हमले हो रहे हैं, क्या इनमें आपको लगता है कि कुछ सुधार होगा?
और निश्चित रूप से हम ये बात कह रहे हैं ना कि 2024 का चुनाव कोई सामान्य चुनाव नहीं था और ये असल में जनता का चुनाव था। और उत्तर प्रदेश पर हम इसलिए भी बात कर रहे हैं और अखिलेश यादव पर इसलिए बात कर रहे हैं कि उस नाउमीदी के सामने एक व्यक्ति नए ढंग से नायक बन के उभरा है, वो सबका नायक बना। और उस व्यक्ति के जहन में ये बात है कि संविधान को बचाने के लिए क्या करना है, तो उसमें ये निहित है कि लोकतांत्रिक संस्थाएं इतनी कमजोर न कर दी जाएं कि एक वाइस चांसलर कहां से चुना जाएगा ये भी नागपुर में तय हो, प्रोफेसर की नियुक्ति कहां से होगी वो भी वो तय करें। कोई उनसे मुख्तलिफ राय रखता है, उनके विचारधारा को नहीं मानता है तो उसको उसकी सजा मिले। कम से कम यही बचाना तो संविधान बचाना है। संविधान कोई कागज का पुलिंदा तो है नहीं कि कोई किताब है जिसको कोई लेके भाग रहा था, अखिलेश यादव राहुल गांधी उसको दौड़ा के पकड़ लिए, नहीं नहीं भागो मत लेके और यहीं रख दो, यहीं संसद में रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है। संविधान एक मूल्यों का, एक सपनों का एक, एक विचार है, एक जिंदा दस्तावेज है। उसके जिंदा रहने की कवायद पूरी यही है कि वो उसूलों में जिंदा रहे, लोकतांत्रिक संस्थान मजबूत हों, प्राइवेटाइजेशन इस तरह से न हो कि आरक्षण खत्म हो जाए, सबको सबका हिस्सा मिले। इसीलिए राहुल गांधी हो या अखिलेश यादव, वो जाति जनगणना की बात करते हैं, वो अग्निवीर को खत्म करने की बात करते हैं, वो किसान नौजवान की बात करते हैं, उसी में विश्वविद्यालय भी हैं। और अखिलेश यादव ने तो एक इंटरव्यू में पूछा भी अपने पॉलिटिकल रैली में कि बताओ कितने दलित वाइस चांसलर हैं, कितने पिछड़े वाइस चांसलर हैं। अभी दिल्ली विश्वविद्यालय में अपॉइंटमेंट हुआ, पांच हजार अपॉइंटमेंट हुआ है, यूआर की सीट ओपन फॉर ऑल होती है और एक भी दलित पिछड़े उसमें अपॉइंट नहीं हुए। तो क्या ये सवाल सबका सवाल नहीं, ये संविधान का सवाल नहीं है? और मैं उम्मीद करता हूं कि ये संविधान बचाने की लड़ाई का मतलब ये है कि हम विश्वविद्यालय भी बचाएंगे, हम लोकतांत्रिक संस्थाओं को भी बचाएंगे, और हम एक विचारधारा के तहत अंबेडकर के सपनों का विचार, लोहिया के सपनों का विचार, गांधी के सपनों का विचार जो इंक्लूसिव है, उसे जब बचाएंगे तो उसमें ये सारी लड़ाइयां शामिल रहेंगी।
लक्ष्मण भाई, एक लेकिन एक जब अंबेडकर के सपनों का भारत की बात होती है तो मैं अंबेडकरवादी कुछ जो खुद को क्लेम करते हैं उनको देखता हूं तो वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का माइनॉरिटी रिजर्वेशन ख़त्म कर देंगे, ये हमारा हक मारा जा रहा है, मतलब वो झुके हुए नज़र आते हैं टुवर्ड्स राइट विंग, अगर जिसको आप कहिए कि राइट विंग की तरफ झुके होते हैं। और एक ये खतरा लोग बार बार कहते हैं कि जो अंबेडकरवादी हैं उनके BJP के साथ एसोसिएशन की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं बनिस्पत की सामाजिक न्याय के अवधारणा के। आपका इस पर क्या टिप्पणी है?
अब मैं इससे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि अंबेडकरवादी वही नहीं है जो चुनाव के ठीक समय BJP के खेमे में बैठ करके BJP के लिए बैटिंग करने लगा। आ, मैं कह रहा हूँ अंबेडकरवादी वो है, वो भी है, और खासकर वो है जो इस वक्त एक फासिस्ट सरकार से, एक जातिवादी सरकार से, संविधान विरोधी सरकार से लड़ रहा है और उसकी सजा पा रहा है। वो जेल में भी हैं, वो अपनी नौकरी छोड़ करके भी बैठे हैं, वो तमाम तरह के खतरे मोल ले रहे हैं, मुकदमे मोल ले रहे हैं। वो वो नहीं होते। अंबेडकरवादी होने का मतलब ये है कि वो उसूलों और विचारों के लिए लड़ते हैं। और एक बात और है, देखिए, अंबेडकर का नाम लेना तो अब तो प्रधानमंत्री डियर प्राइम मिनिस्टर भी लेते रहे हैं। और चौदह अप्रैल को मुझे याद है प्रधानमंत्री जी ने जय भीम बड़ा जोर से बोला था, नमो बुद्धाय बोला था, लेकिन प्रधानमंत्री जी ने कोई काम आज तक ऐसा नहीं किया जिसको ले दे करके कुछ चीज़ें हैं जो गिनवाते हैं वो, लेकिन असल में अंबेडकर की विचारधारा के खिलाफ वो खड़े हैं। हमारा कहना ये है कि जो विचारधारा की बात करे, जो समाज के साथ असली इम्तिहान के समय खड़ा हो। अब आजकल तो कुछ बुद्धिजीवी जिनकी तरफ आपका इशारा है, हमको तो लग रहा है कि मोदी जी कह रहे थे कि देखो तुम्हारा मंगलसूत्र लेके मुसलमानों को दे देंगे, तो दो चार मंगलसूत्र छीन के वो भी दौड़ रहे थे आगे आगे, ऐसा हाल हो गया था उनका, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। नरेंद्र मोदी को जो सबसे आरएसएस को जिस एक जगह सबसे ज्यादा बुरी तरह से घेरा जा सकता है वो जाति का सवाल, और जाति के सवाल पर ऐसे लोगों ने डिफेंड करना शुरू कर दिया जहां BJP सबसे मुश्किल में फंसी थी, केवल हिंदू मुसलमान करके। अगर उनको पता नहीं कि पिछले दस साल की लड़ाई BJP से लड़ी गई थी, आरएसएस से लड़ी गई थी। आरएसएस और BJP था जिसकी वजह से दो अप्रैल का भारत बंद करना पड़ा। थर्टीन पॉइंट रोस्टर मुसलमान नहीं लेके आए थे। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाले में एससी एसटी ओबीसी बच्चे पीटे जा रहे थे, BJP की सरकार लाठी मारी और मुकदमे लिखवाई है, मुसलमान नहीं कर रहे थे वो। लेकिन ये अंबेडकरवादी नहीं है जो मुसलमानों से घृणा करके या हिंदू मुसलमान करके वो करें। बाबा साहब अंबेडकर जब काम कर रहे थे तब भी बहुत सारे दलितों को खड़ा कर दिया गया था। इसलिए अंबेडकरवादी मेरे लिहाज से विचारधारा का नाम है जिसके कोर में संविधान है, मंडल आंदोलन है। अंबेडकरवादी होने का मतलब यह है कि अंबेडकर ने पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया किताब में लिखा है कि देश के सामने सबसे बड़ा खतरा हिंदू राष्ट्र है, और अगर हिंदू राष्ट्र हकीकत बनता है तो वो इस देश के लिए सबसे बड़ा अभिशाप होगा।
उन महोदय से ये पूछा जाए कि अंबेडकर ने किसके लिए लिखा है, अंबेडकर ने क्यों संघ का विरोध किया, अंबेडकर ने क्यों हिंदू राष्ट्र का विरोध किया, अंबेडकर क्यों संविधान की बात करते थे और आज का केवल आप हिंदू मुसलमान कर रहे हैं। और आखिरी बात उनकी छोड़ देते हैं, वो तो फेल हो गए, एक्सपोज भी हो गए। आ, उनका क्या होगा जो अकेले सब पर भारी थे और जिन दो लोगों के साथ बैसाखी पे सरकार बना रहे हैं उनमें से एक जो है आंध्र प्रदेश वाले, वो मुसलमानों को आरक्षण देने वाले हैं। वो पहले वो व्यक्ति हैं जिन्होंने मुसलमानों को आरक्षण देने की बात की थी। वो पहले वो व्यक्ति हैं जो अभी ये कह रहे हैं कि हज पर सब्सिडी देंगे। मोदी जी को कैसा लग रहा होगा बगल में बैठ करके उनकी। तो ये राजनीति है साहब, कई लोगों के, कई, हर आदमी में होते हैं दस बीस आदमी, जिसको भी देखना हो कई बार देखना।